हरे कृष्ण, आज की इस प्रेरक कहानी में हम सब मिलके प्रवेश करते हैं। एक दौड़ में केवल दो व्यक्ति भाग ले रहे थे, मारन और चेरन। आरंभ में दोनों बराबर भागे, परंतु थोड़े समय में चेरन थक गया। वो हारना नहीं चाहता था तो उसने एक तरकीब सोची। उसने मारन का ध्यान बटाने के लिए एक सुनहरा सेब दिखाया। मारन को वो सेब ने आकर्षित किया और वो लड़खड़ाने लगा। उसकी गति धीमी हो गई। ये देख चेरन ने फ़ायदा उठाया और थोड़ा तेज दौड़कर प्रतियोगिता जीत गया। मानव जीवन भी एक दौड़ है। छोटे छोटे आकर्षण हमारी प्रगति में बाधा डालते हैं, बड़े लक्ष्य को प्राप्त करने नहीं देते। हम अवांछित विचारों से भ्रमित हो जाते हैं। भगवत गीता में भगवान कहते हैं कि छह घोड़े जो छह इंद्रियाँ का प्रतीक है, उनको सदा वश में रखना चाहिए। कृष्ण का नाम लेने से लक्ष्य की प्राप्ति में कोई बाधा नहीं आती। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।